क्या विपरीत परिस्थितियों ने ही Chirag Paswan को मोदी का हनुमान बना दिया है?
हम्म हनुमान मैं पहले बन गया।
फंस तो नहीं गए नेताजी?
नहीं, वो ये रिश्ता मेरे और मेरे प्रधानमंत्री जी का बहुत अलग है और मैं इसको फ्लॉन्ट नहीं करता, ना ही मैं करना चाहूँगा। बट हकीकत में ये सिर्फ या तो प्रधानमंत्री जी ने महसूस किया या मैंने महसूस किया। आप मुझे बताइए ना, कितनी बार आपने मेरे प्रधानमंत्री जी को सार्वजनिक तौर पर अपने आप को इतना एक्सप्रेस करते हुए देखा? जिस तरीके से उस दिन, अगर मेरी याददाश्त सही है तो अठारह जुलाई की वो डेट थी जब NDA के पच्चीस साल होने पर जब बैठक हुई थी, और जिस अपनेपन से गालों को छूकर प्रधानमंत्री जी ने मुझे गले लगाया, वो लम्हा मैं समझ सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने उसको कई बार उसका अनुभव किया है। जब पापा हॉस्पिटल में थे, एक परिवार के सदस्य की तरह वो मेरे साथ खड़े रहे। ड्यूरिंग my difficult times लोगों ने बहुत ताने दिए कि बड़ा हनुमान बनता था, ये वो, क्या हुआ, कहाँ है राम और क्या वो, बट वो कब कब मेरे साथ कितनी मजबूती से खड़े रहे, भले सार्वजनिक तौर पर दिखे नहीं दिखे, ये सिर्फ मैं और मेरा परिवार जानता है। तो इसीलिए हनुमान जो कहा जाता है, और इससे पहले तो मैंने कहा कि ताने के तौर पे यूज़ किया जाता था, वो मैं उनका था, हूँ और रहूँगा। ये समर्पण से वो निकले।
जब रिश्तों की इतनी बात होती है तो फिर घर की तलखी को ही क्यों नहीं निपटाया जा पा रहा है? चाचा के साथ संबंध क्या इतने बुरे हो गए हैं कि वापस एक जगह नहीं आ पाएंगे?
देखिए
विरासत तक आ गई है बात।
देखिए मैं जिस परिवार से आता हूँ, हमारे यहाँ घर के परिवार के बड़े ही ये तमाम फैसले लेते हैं। जब तक पापा थे ये सारे फैसले उन्होंने ही लिए। उनके जाने के बाद इस भूमिका में मेरे चाचा जी थे, परिवार के बड़े, घर के बड़े, ये तमाम फैसले, परिवार को एकजुट रखना, पार्टी को एकजुट रखना, ये सब फैसले उन्हीं को ही लेने थे। और अगर वो लेते तो सब एक साथ रहते भी। आ, उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया या क्यों नहीं कर पाए मैं नहीं जानता। मैं छोटा हूँ, उनका तो मैं बच्चा ही था। मान लीजिए अगर मुझसे कहीं कोई गलती भी हुई थी, कोई चूक भी हुई थी, मेरा कान पकड़ते, मुझे दो थप्पड़ लगा देते, मुझे डांट देते, समझाते, बताते। मैं अगर उनका अपना सगा बेटा होता तो वो यही करते ना, उसको तो इस तरीके से अकेला नहीं छोड़ देते, सड़क पे नहीं छोड़ देते।
जब आप राजनीति की बात करते हैं तो सर्वे ऐसा बता रहे हैं कि BJP को बहुत ज्यादा फायदा नहीं है, लेकिन जेडीयू को ज्यादा फायदा है साथ में आने से। आपको ऐसा लगता है?
मैं बहुत ऑनेस्टली बोलूँगा, मैं बहुत ज़्यादा सर्विस पे मैं नहीं चलता हूँ, मैं अपनी मेहनत पे मैं काम करता हूँ। And I am not saying this कि कोई चीज़ अगर हम लोग के पक्ष में नहीं आ रही है तब, जब हम लोग के पक्ष में भी आती है तब भी मैं यही मानता हूँ कि हमें और मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर सर्विस पक्ष में आ गए और आप रिलैक्स होकर बैठ गए सर्वे के भरोसे तो फिर बंटाधार हो जाएगा। तो आपको निरंतर अपनी मेहनत पे काम करना है। मैंने वो भी समय देखा, मुझे हर बार सर्वे में, मोनिका जी मैं ऑनेस्टली बताऊँ, हम लोग सात सीटें लड़ें तब भी मुझे दो ही दिखाई जाती हैं सर्वे में, हम लोग छः सीटें लड़ें तब भी मुझे दो ही दिखाई जाती हैं, और अब मैं पाँच सीटें लड़ रहा हूँ, मुझे नहीं पता कितनी दिखाई जाएंगी।
पर जब साथ लड़े तब भी छह जीते, पांच की पांच
आएंगी कितनी है बताइए? पक्का?
पक्का।
किस आधार पर?
जमीन से जुड़ा हुआ हूँ, आधार मुझे ज़मीन से ही प्राप्त होता है। गांव में रहता हूँ, बिहारियों के बीच रहता हूँ, ये विश्वास मुझे वहीं से ही आता है।
जो दक्षिण भारत में या महाराष्ट्र में कई बार कहा जाता था बिहारियों को लेकर, या जिस तरह के कमेंट्स किए जाते थे नेताओं द्वारा, आपको लगता है वो बहुत तकलीफ देते हैं?
बिल्कुल देते हैं। And to be very honest, this this is one of the reason कि मैं क्यों राजनीति में हूँ। uh, मैं दो हज़ार नौ, दस, ग्यारह के आसपास मैं बिहार में uh, मैं मुंबई में था। uh, वहाँ पे मैं काम कर रहा था। एक फिल्म मैंने की थी, मैं उस पर मैं काम कर रहा था और उस दौरान uh, जिस तरीके से बिहारियों के साथ वहाँ बर्ताव किया जाता था, उन्हें पीटा जाता था, बिहारी शब्द तक को गाली बना दिया गया था। ये बातें मैंने अपनी आंखों से वहाँ पर होते हुए मैंने देखी और यही कारण रहा है मेरा राजनीति में आने का। इन सारी बातों की मुझे तकलीफ थी कि भाई एक बिहारी को ही क्यों दूसरे राज्य जाना पड़ता है।
जब आप बिहार की बात कर रहे हैं तो चालीस में से कितनी सीटें आएंगी इस बार, कितना भरोसा है?
सो अगेन अगर मैं बोलूँगा तो कहा जाएगा कि भाई मैं इस NDA की तरफ हूँ इसलिए मैं इतना ज़्यादा बोल रहा हूँ, बट बस वो एक चूक जो हुई थी उस चूक को हम लोग को बस सुधारना है। पिछली बार चालीस में से उनचालीस जीते थे, इस बार चालीस की चालीस जीतेंगे।
क्या Chirag Paswan आने वाले दिनों में बिहार के मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं?
चाहत, हकीकत, दो अलग अलग चीज़ें हैं। मैं हकीकत में जीता हूँ। चाहते आपकी बहुत सारी हो सकती हैं, उसके कोई मायने नहीं है जब तक हकीकत से उन बातों का सामना नहीं होता। और हकीकत से मैं सामना करता हूँ लोगों से मुलाकात करके। कल को अगर मेरे नसीब में हुआ, जैसा मैंने कहा, मैं मानता हूँ भाग्य में, इन तमाम बातों में हुआ ज़रूर, मेहनत ज़रूर कर रहा हूँ। अब इस मेहनत का परिणाम जनता किस रूप में देती है, जिस भी रूप में देगी वो सर आंखों पर होगा।
अभिनेता के तो डायलॉग सुन सकते हैं, नेता की तो बहुत सारी नारेबाजी सुन ली हमने।
नेता की नारेबाजी, अभिनेता के डायलॉग, अंतोगत्वा जनता जिस चीज़ को स्वीकार करती है।
नहीं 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 नहीं, मैं नहीं जाने दूंगी। मेरे को अभिनेता Chirag Paswan का डायलॉग सुनना है।
डायलॉग मेरे इतने फेमस होते तो फिल्म नहीं चल जाती मेरी।
क्या बात कर रहे हैं आप, आर्ट भी कोई चीज है, जरूरी नहीं है कमर्शियल सक्सेस हो।
Thank you for the consolation prize.
जाने नहीं दूंगी मैं। अपना ही डायलॉग सुनाइए ना कोई।
मुझे सेट पे नहीं याद होता था अपना डायलॉग, इसीलिए तो इसीलिए तो इसीलिए तो ये हाल हुआ।
इसीलिए तो नहीं विफल हो गए।
मैं सेट पे, अच्छा फिर वही नेतागिरी नेतागिरी के गुण थे। अब भाई हूँ तो एक नेता का ही बेटा, तो मैं वहाँ पे जाता था, मुझे रिटर्न स्क्रिप्ट देती थी। मैंने आज तक मैंने कभी कोई पढ़ के भाषण नहीं दिया, तो स्क्रिप्ट मुझे कहाँ से याद हो, वो रिटर्न डायलॉग, तो मैं अपने ही डायलॉग्स बोलने लगता था वहाँ पे।
ये बात आपने पहले कभी बताई है?
मैंने नहीं बताई, अब क्या बताऊँ ये सारी चीजें, खुद की बेइज्जती कौन करता है।
मेरी हंसी नहीं रुक रही सुनकर एक डायलॉग पर।
इमेजिन। अच्छा, अब अच्छा नेताओं के साथ प्रॉब्लम क्या है, आप बोलते ही रहते हैं बोलते ही रहते हैं। तो अगर दो लाइन का डायलॉग होता था मैं इम्प्रोवाइज करके उसको एक पन्ने का बना देता था। वो सीन जो आधा मिनट में कट होना था वो ढाई मिनट जा रहा है। <laughs> तो इसीलिए तो, तो नेता, अब अभिनेता वाला तो अब कुछ नहीं हो सकता, जो कुछ बचा है अब ये नेता ही बचा है। <laughs>
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।